दोस्तो स्वागत हैं आप सभी का एक बार फिर से आपके इस अपनी यूट्यूब चैनल रसाइन टीरे में और दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूँ एक बहुत ही जबरदस्त वॉल का डिजाइन और पीवीसी पैनल दिवार पर लगाने का कितना खर्च जो हो आता है तो सारा कुछ आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ दोस्तो वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से रिक्ष्ट करना चाहता हूँ चैनल को आपने भी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो यहां पर पूरा लुक दिखा देता हूँ यहां पर आप देख सकते हैं दोस्तों यह जो वोल है दोस्तों कितना सीलन इस पर जो हो आई हुई है और बहुत सारे भाई हमारे जो हो कॉमेंट करते हैं कि क्या सीलन वाली दिवार पर पर पीवेसी पैनल लगा सकते हैं तो आज वही पूरा सब कुछ मैं आपको इस वीडियो में दिखाने वाला हूँ यह देखिया आपको इन दिवारों पर नीचे की तरफ आप दिखाई दे रहा हूँ अगर कितनी सिलन जो आ रखिया है और दिवार कितनी ज्यादा खराब जो वह हो रखिया है तो और एक साइड में इस आपको उपर नीचे की यू लगाने के बाद में साइड वाली यू जो हो लगा लेनी है जो कि आपको लेफ्ट हैंड साइड से लगा लेनी है जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया है कि जब आप वॉल पर पैनल लगाना स्टार्ट करेंगे तो उससे पहले जब एसेसरी आप लगाएंगे तो accessory लगाने कहा पर आपको लगानी है left hand side से आपको accessory जो लगा करके चलनी है जैसे कि यहां पर आप देख रहे हैं और इस accessory को हमने kilo दौरार जो रोके हुआ है जो accessories का इस्तेमाल किया गया है दोफों वो और के वल उसकी finishing के लिए इस्तेमाल किया जाता है panel को थोड़ सपोर्ट मिल जाती है और उसकी जो है paper finishing जो है वो आ जाती है तो यहां पर आप देख सकते हैं side वाली हमने left hand side से जो हो शुरू कर दी है बिडिंग लगानी और यह हमारा बिडिंग अभी पूरे तरीके से जो हो लगने वाली है उसके बाद में आपको पैनल भी इसी मतलब इस तरफ से ही जो स्टार्ट करने है जैसे कि आप यहाँ पर वीडियो में देख रहे हैं मैंने आपको पहले भी कई बार यही वीडियो में बताया है कि जब आप वाल स्टार करेंगे तो लेफेंड साइड से करेंगे लेफेंड साइड से वाल स्टार करने का दू hijo hoje इस्ट उल् vazad करेंगे तो आगे जब आप द्रेटल जो है वो problem नहीं आएगी जो wall install करने के लिए ठीक है तो जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे हैं हमारा right hand से जो है हम work कर रहे हैं तो आप finally हमने पहला panel जो है वो start कर दिया है लगाना और यह panel को आपको सबसे पहले panel का जो group होता है तो उसको आगे से cut कर लेने के बाद में अपन का lock होता है उसमें अपना जो आपकी kill है उनको लगा देना है अब दोस्तों kill आपको normal वाली kill बिल्कुल भी use नहीं करनी है जो kill का इस्तेमाल करना है दोस्तों बैटन की टी जो आती है जो की wire को रोकने के लिए बैटन की टी इस्तेमाल की जाती है तो उसका आपको kill निकाल करनी है वही kill आपको इस्तेमाल करनी है वह सबसे ज्यादा अच्छी जो होती है उस kill से दोस्तों आपका panel जो कभी भी नहीं निकलेगा और बहुत लंबे टाइम तक यह पैनल जो हो आपका रुका रहेगा वोल पर कभी यह पैनल जो हो कहीं पर भी नहीं जाने वाला है और यह ईक तो इन में कीलों में मूलने की problem जो नहीं होती है जब आप installation करते हैं तो कई दफा ऐसा हो जाता है कि जो हमारी दूसरी कीले होती है तो वो लगाते हुए जो है मूल जाती है तो इन कीलों में ऐसा बिलकुल भी नहीं होता है चाहे जितनी hard या नॉर्मल आपकी wall हो तो में बहुत ही आसानी से चली जाती है और वाल में अच्छे तरीके से फिट हो जाती है कभी भी निकलती नहीं है तो आपको ज्यादा तर जो यूज करना है वो कीलो का इस्तेमाल करना है देखिए इस कुरूइंग अगर आप करते हैं तो मैं एक चीज़ आपको बता दू हमारे याँ पे कि यानि पेंच जो होता है वो एक सूरूद के बराबर पेंच जो होता है तो आपका जो है कही लोक तोटने की प्रोबलम जो है वो पेंच में पेंच लगाने में आ जाती है जो इस वजा से हम Knothrick का इस्तेमाल बहुत कम करते इस्क्रूय का इस्तेमाल जो हो नहीं करते हैं कहीं पर अगर ऐसा है कि वहाँ पर आपकी वोल ज्यादा डैमिज है मतलब वोल में ज्यादा अंदर रेत निकल रहा है वोल अच्छे तरीके से जो हो मतलब अच्छी वोल नहीं है तो वहाँ पर इस्क्रूय का आप इस्तेमाल कर पर भी नहीं जाने वाली है तो बैटरण की टिका आपको इस्तेमाल करना है यहांपर आप देखे सकते हैं पैंडल की किस तरीके से किया रही है और यह हमारा पैनल ला रहा है धोस्तों यह हमारा 113 इंच का तरीका मैं आपको यहां पर दिखा रहा हूँ किस तरीके से panel की cutting की जाती है panel wall पर किस तरीके से लगाया जाता है अब तीन panel finally install हो चुके है और चोथा ये panel जो हो लग रहा है तो ये आप देखें दोस्तों किस तरीके से पैनल जो हो लगाए जाते हैं अब चलिए खर्च के बारे मैं आपको बता देता हूं हमारे भाई कमेंट करते हैं कि भाई खर्च के बारे में लाज्ट में बताते हो तो अभी आपको मैं फिलार बीच में ही वीडियो के मैं खर्च के बारे मैं आपको बता देता हूं अगर द करा सकते हैं दिल्ली पंजाब चंडीगड में हमारा वर्क है अगर आप इन सिटी से हैं गाजियाबाद दिल्ली नौइडा और चंडीगड पंजाब महाली इनमें अगर आप वर्क कराना चाहते हैं तो आप हमें कॉंटेक्ट कर सकते हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में कॉंट करता हूँ कि आप अगर आपकी call receive नहीं की जाती है कहने का मतलब यह है कि phone busy आता है तो उस case में आपको क्या करना है आपको अपना comment जो है वह छोड़ देना है कि भाई मुझे अर्जेंट बात करनी है या अगर आपको मतलब आपका काम चल सकता है comment करने से लग को कामने में जो है वो बता दिया जाएगा और आप इंस्टेंटली जो है वो अगर रिप्लाई चाहते हैं तो दोस्तों हमारे इंस्टाग्राम अकाउंट को जरूर फोलो करें इंस्टाग्राम का लिंक मैंने जो डिस्क्रिप्शन में दे दिया है फेस्बुक देच को भी लाइक और फोलो करें वहाँ पर आपको इंस्टाग्राम पर मैसिज करेंगे तुरंथ आपको रिप्लाई जो है वो दे दिया जाएगा और इंस्टॉलेशन का जो प्रोसेस है वो बहुत ही आसान है आप देख सकते हैं किस तरीके से पैनल जो हो इंस्टॉल किये जा रहे हैं और इंस्टॉल होने के बाद में पहले हमारी वोल कैसी थी और इंस्टॉल होने के बाद में पैनल जो हो किस तरीके के दिखाई देते हैं वो फिलाल यहाँ पर आप देख सकते हैं जो वोल हमने इंस्टॉल की है वो भी आपको दिखाऊंगा वाकी उसके मतलब दूसरी साइड वाली वोल मैं आपको यहाँ पर दिखा रहा हूँ जिसमें हमारी विंडो और डॉर है तो यह आप देख सकते हैं पुरा प्रॉपर फिनिश आप तक सबसे पहले पहुंच सकें दस बैदस का अगर आप आपका एक रूम है तो उसमें आपकी एक वोल का जो खर्चाएगा वो साथ हजार रुपए आएगा सत्तर रुपए पर स्क्वार फुट के हिसाब से